हमने Pakistan को जब इतनी वारदातें हो गई हैं, मेरा सिंपल सीधा सवाल, आप रक्षात्मक होके क्यों लड़ रहे हो? अब समय आ गया है साहब कि इनको ऐसी मार लगाई जाए कि ये कई छठी का दूध याद आ जाए। अब नक्शा बदलने का वक्त आ गया है। मेरा विश्वास है कि अगर सरकार हमारी सेना के हाथ खोल दे, खोल दे हाथ, वो दिखाएगी आपको वो क्या कर सकती है। अब हमको पार जाके मारना पड़ेगा साहब, पाकिस्तानी फौज की लाशें बिछानी पड़ेंगी ताकि पंजाब में मातम मने। एक फटीचर मुल्क जो कि टू इकोनॉमिक कोलैप्स की कगार पे है, उसकी इकोनॉमिक तबाही होने की है, दो रोज की रोटी नहीं खिला पा रहा अपने लोगों को, वो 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 अब भारत को छेड़ना चाहते हैं। ये गांधीगिरी बाद में होती रहेगी, कहीं और होती रहेगी। अब हाथ खोलने का समय आ गया है और करारी मार लगाने का समय आया है, क्योंकि लातों के भूत राजौरी, पुंछ, रियासी, कठुआ और इस इलाके में जहां ट्रूप डेंसिटी ऑब्वियसली कम कर दी गई थी, क्योंकि वहां कमर तोड़ दी गई थी आतंकवाद की। 2000 की जब कोविड का दौर चला था, तीन साल हमारी फौज में सब भर्ती बंद कर दी गई। तीन साल, हर साल साठ हजार बंदे रिटायर होते हैं, मतलब कि तीन साल के अंदर हमने एक लाख अस्सी हजार भा-, भारतीय सैनिक खत्म, खलास, कम कर दिए। अब साहब मुझे समझ नहीं आ रहा, हमारे खतरे बढ़ रहे हैं चीन के साथ, Pakistan के साथ, तो हम ये फौज को काटने का ये क्या भूत सवार हो गया है, मुझे समझ नहीं आता इसकी वजूहात क्या है कि बहुत बड़ी फौज है, बहुत भत खा रही है, थूक लगा रही है सरकार को, लड़ रहे हैं आपके लिए, मर रहे हैं। इंक्रीज मैन पावर, हम बातें बड़ी बड़ी कर रहे हैं लेकिन वहां पे दूसरी तरफ फौज काट रहे हैं। तो क्या रूस के पास कोई हथियारों की कमी थी साहब? रशिया यूक्रेन का युद्ध ट्रेलर आपकी आंख के सामने चल रहा है। क्या आप मतलब लड़ाई के दौरान मोबिलाइज करना चाहते हैं? मुझे समझ नहीं। आपकी स्टैंडिंग आर्मी थी, परफेक्ट आर्मी थी, it was giving you such good results all over, तो उसकी काटा पीटी शुरू हो गई है साहब कि बहुत खर्चा हो रहा है। तो अभी सात आईटी सर मैन पावर की किल्लत है, तो हम रक्षात्मक होके क्यों लड़ रहे हैं कि बचाओ बचाओ करो, अपनी तरफ करो। अरे साहब, ये मोदी 2.0 सरकार ने पहले सर्जिकल स्ट्राइक की थी, कई महीने Pakistan चुप्पी साध के बैठा, फिर जब उसने फिर चुलबुली दिखाई तो हमने एयर स्ट्राइक करी 80 किलोमीटर अंदर बालाकोट में, और दो, दो ढाई सौ टेररिस्ट वहां मारे थे। और एक डेढ़ साल Pakistan चुप रहा, रोता हुआ चीन की तरफ गया, आ, मेरे आका मेरे आका मुझे बचाओ। और चीन ने फिर दबाव डालने की कोशिश करी लद्दाख में, उसको उल्टे बांस बरेली को पड़ गए। हमने Pakistan को जब इतनी वारदातें हो गई हैं, मेरा सिंपल सीधा सवाल, आप रक्षात्मक होके क्यों लड़ रहे हो? चार साल से सीज फायर दिया हुआ है Pakistan को। सीज फायर क्यों? सबसे अच्छा दोस्त है हमारा। What do they bloody need a ceasefire for? अब समय आ गया है साहब कि इनको ऐसी मार लगाई जाए कि ये कहीं छठी का दूध याद आ जाए। और हमारी फौज कर सकती है, बशर्ते कि आप उसको बोले कि नहीं सिर्फ राइफल से लड़ोगे, भारी हथियार इस्तेमाल क्यों नहीं करेंगे वो रिपब्लिक डे परेड के लिए? आके हाथ खोल दे, खोल दे हाथ, वो दिखाएगी आपको वो क्या कर सकती है, दिखाएगी आपको वो लाइन ऑफ कंट्रोल के पार क्या कर सकती है। ये अटैक इंटरनेशनल बॉर्डर के पार हुआ है। This is a qualitative escalation. अब हमको पार जाके मारना पड़ेगा साहब, पाकिस्तानी फौज की लाशें बिछानी पड़ेंगी ताकि पंजाब में मातम मने कि टेररिस्ट को जाके मारेंगे, पाकिस्तानी फौज को कुछ नहीं। क्यों नहीं कहेंगे? क्यों नहीं कहेंगे? ये सारा Pakistan की फौज की फसाद है। ये आसिम मुनीर और उसका जो डीजी आईएसआई है, ये सारी उसकी ये है। एक फटीचर मुल्क जो कि टू इकोनॉमिक कोलैप्स की कगार पे है, उसकी इकोनॉमिक तबाही होने की है, दो रोज की रोटी नहीं खिला पा रहा अपने लोगों को, वो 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 अब भारत को छेड़ना चाहते हैं। अरे साहब, तुमको मरने का अगर तमन्ना इतनी ज्यादा है तो हमको करना चाहिए ना, मार डालना चाहिए। एक छोटा सा भी युद्ध हुआ भारत के साथ और कोई भी नतीजा हो या ना हो, सुन लो पाकिस्तानियों, और कोई भी नतीजा हो ना हो, तुम्हारी इकोनॉमी की लुटिया डूब जाएगी, तुम एक मुल्क नहीं रहोगे उसके बाद। सोच समझ के पंगे लो, पंगे लेने की आपको आदत है, बड़ी बढ़ चढ़ के आप लोग चोंचलेबाजी करते हैं, तो सौ सोनार की एक लोहार। साहिबान, अब नक्शा बदलने का वक्त आ गया है। आप हाथ खोलिए अपने सशस्त्र सेनाओं के, हाथ खोल दीजिए प्लीज। ये गांधीगिरी बाद में होती रहेगी, कहीं और होती रहेगी। अब हाथ खोलने का समय आ गया है और करारी मार लगाने का समय आया है, क्योंकि लातों के भूत बातों से नहीं मानते।